आज हम बात करेंगे कि cpa marketing में सक्सेसफुल होने के लिए, cpa marketing से पैसे कमाने के लिए आपको इनिशियली कितने पैसों की जरूरत है। काफी सारे लोगों के मन में ये डाउट है और मैंने भी जब ये शुरू करा था तो मैं भी काफी जगह ये पढ़ता था कि लोग कहते हैं कि आपको दस हजार चाहिए, कोई कहता है आपको पचास हजार चाहिए। तो पूरा आज एकदम डिटेल में समझेंगे, कैलकुलेशन के साथ समझेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो अभी कर लो। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो दोस्तों, cpa marketing में प्रॉफिटेबल होने के लिए और उससे पैसे कमाने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि कौन से ऐसे फैक्टर हैं जहां पर हम पैसे लूज कर सकते हैं। मतलब अगर कोई एक ऐसा फैक्टर है जहां पर हम पैसे लूज कर रहे हैं तो चाहे आप वहां पर दस हजार लगाओ चाहे एक लाख लगाओ, आप इवेंचुअली पैसे लूज करोगे। तो अगर हम उस फैक्टर को हटा सकते हैं तो हम उसे हटाने की कोशिश करेंगे ताकि हम और ज्यादा पैसे लूज ना करें और या तो हमारा कैंपेन एट पार हो, मतलब नो लॉस नो प्रॉफिट में हो, या फिर हमारा कैंपेन सिर्फ प्रॉफिट में ही हो। ठीक, तो सबसे पहला फैक्टर जो यहाँ पर आता है वो है cpa ऑफर का। अगर आप एक ऐसा cpa ऑफर चूज करते हो जो कि ज्यादा कन्वर्ट नहीं होता, जिस पर ज्यादा सेल्स नहीं आती, तो चाहे आप उस पर तीन सौ, पांच सौ, हजार क्लिक भी भेजोगे एक दिन का, वो ऑफर कन्वर्ट नहीं होगा और आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये था सबसे पहला फैक्टर। तो दूसरा फैक्टर जो यहाँ पर आता है वो है ट्रैफिक सोर्स। अगर आप एक ऐसा ट्रैफिक सोर्स यूज कर रहे हो जो कि चीप है, जो कि टारगेटेड नहीं है, तो चाहे आप वहां पर पांच हजार क्लिक्स भी उसके भेजोगे अपने cpa ऑफर पे, वो कन्वर्ट नहीं होने वाले, because लोगों को वो चाहिए ही नहीं। जब लोगों को चाहिए नहीं तो वो कन्वर्ट नहीं करेंगे, तो आपके पैसे लूज हो जाएंगे। तो जो तीसरा फैक्टर यहाँ पर आता है वो है स्ट्रेटजी। मतलब आप, अगर मैं आपको एक अच्छा cpa ऑफर दे दूं, अच्छा ट्रैफिक सोर्स दे दूं जिसका ट्रैफिक एकदम टारगेटेड है, बट आपकी स्ट्रेटजी खराब है, आपको ये नहीं पता कि कीवर्ड रिसर्च कैसे करते हैं, ट्रैकिंग कैसे करते हैं, स्प्लिट टेस्टिंग कैसे करते हैं, बिड कैसे लगाते हैं, ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं, तो चाहे आप कोई भी ऑफर ले लो, कोई भी ट्रैफिक सोर्स ले लो, आप कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं होने वाले cpa marketing में। ठीक है, तो अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। मतलब इसका सॉल्यूशन क्या है। मैंने आपको फैक्टर्स बताए कि जहां पर आप पैसे लूज कर सकते हो। अब सॉल्यूशन क्या है कि आप वहां पर पैसे लूज ना करो और आपका कैंपेन या तो नो लॉस नो प्रॉफिट में हो या फिर सिर्फ प्रॉफिट में हो। तो जो सबसे पहला फैक्टर था जो मैंने आपको बताया था cpa ऑफर का, आपको एक ऐसा cpa ऑफर चूज करना है जो कि ज्यादा कन्वर्ट होता हो। अब आप कैसे फाइंड आउट करोगे, इस पर मैंने पहले वीडियो बनाई है, तो वीडियो जाके देख लेना, मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा। उस मेथड को आप फॉलो कर सकते हो किसी भी cpa नेटवर्क में या फिर मैक्स बाउंटी में भी। ठीक है, तो जो पहला फैक्टर था जहां पर हम पैसे लूज कर सकते थे वो हमने हटा दिया। अब तो अब बात करते हैं दूसरा फैक्टर जो कि है ट्रैफिक सोर्स। काफी सारे लोग जब शुरू करते हैं तो उनके पास ज्यादा बजट नहीं होता, वो लोग क्या करते हैं, एक चीप ट्रैफिक सोर्स यूज कर लेते हैं, मतलब जैसे टॉनिक यूज कर लेते हैं, पेपर व्यू, तो वो इतना टारगेटेड नहीं है, वो लोग तीन हजार पांच हजार क्लिक्स सेंड करते हैं अपने ऑफर पे, बट वो कन्वर्ट नहीं होता, तो वो लोग सारा बजट भी लूज कर देते हैं अपना और उनको कुछ पैसे मिलते भी नहीं।
तो अगर आप शुरू कर रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप बिंग एड्स यूज करो, because उसमें क्या है कि आपका जो क्लिक्स का पैसा है वो भी ज्यादा नहीं लगेगा और जो ट्रैफिक है वो भी एकदम क्वालिटी का है, टारगेटेड ट्रैफिक है। तो आप बिंग एड्स से ही पहले शुरू करो, उसके बाद जब आप बिंग एड्स सीख जाओ, जब आपको अच्छे पैसे आने लग जाएं, फिर आप और ट्रैफिक सोर्स ट्राई कर सकते हो। ठीक है, तो हमने जो दूसरा फैक्टर था ट्रैफिक सोर्स पर पैसे वेस्ट करने का, वो भी हमने हटा दिया। अब बात करते हैं जो तीसरा फैक्टर है जो कि है हमारी स्ट्रेटजी। अब अगर आप जानना चाहते हो कि cpa ऑफर को हम बिंग एड्स के थ्रू कैसे प्रमोट करेंगे, इस पर मैंने पहले वीडियो बनाई है, तो वीडियो में आई बटन दे दूंगा, तो वीडियो जाके देख लेना। उसमें मैंने बताया है आपको कि ट्रैकिंग कैसे सेटअप करनी है, बिड कैसे लगानी है, स्प्लिट टेस्टिंग कैसे करनी है और आपको कीवर्ड रिसर्च कैसे करनी है। ठीक है ठीक है तो ये हमने जो तीसरा फैक्टर था स्ट्रेटजी का वो भी हटा दिया, जहां पर हम पैसे लूज कर सकते थे। ठीक है, अब एक एग्जांपल लेते हैं कि मैं एक सर्वे जंकी का ऑफर प्रमोट करना चाहता हूं जिसका एक डॉलर पे आउट है, जो कि मैक्स बाउंटी का ऑफर है, उसको मैं बिंग एड्स के थ्रू प्रमोट करना चाहता हूं। ठीक है, और मैंने बिंग एड्स में बजट लगाया है दो सौ रुपए पर डे का और मैं उस ऑफर को एक वीक रन करता हूँ, तो मान लेते हैं कि मेरे चौदह सौ रुपए खर्च हुए। ठीक, और मुझे ऑफर दे रहा था एक डॉलर पे आउट, मतलब कि सत्तर रुपए, सेवेंटी रुपीज मुझे वहां से मिल रहे थे और मैंने दो सौ रुपए पर डे का बजट लगाया। तो मैंने उस ऑफर को जब एक वीक रन करा तो मैंने टोटल अमाउंट जो स्पेंड करा उस ऑफर पे वो था फोर्टीन हंड्रेड रुपीज, चौदह सौ रुपए मैंने उसमें खर्च करे। और मान लेते हैं कि मुझे दस कन्वर्जन आए, कन्वर्जन ज्यादा भी आ सकते हैं, कन्वर्जन कम भी आ सकते हैं, लेकिन मैं एकदम रियलिस्टिक लेता हूं कि दस कन्वर्जन आपको आ जाते हैं, because उसका कन्वर्जन पॉइंट इजी है, तो दस कन्वर्जन आराम से उस ऑफर पे आ ही जाएंगे अगर आप सही चीजें फॉलो करोगे, जैसे मैंने आपको बिंग एड्स की वीडियो में बताया था। ठीक है, तो दस कन्वर्जन आए मतलब कि एक डॉलर के हिसाब से आपको दस डॉलर मिले, तो मतलब आपने सात सौ रुपए कमाए। ठीक, अब वहां पर आपने एक वीक में लगाए थे चौदह सौ रुपए और आपको मिले सात सौ रुपए, तो आप सात सौ रुपए लूज कर गए। अब काफी सारे लोग बोलेंगे कि हम पैसे लूज कर रहे हैं तो हम प्रॉफिटेबल कैसे हुए, बट अगर आप यहाँ पर पैसे लूज कर रहे हो, आपने सात सौ रुपए लूज कर रहे हैं, तो आपको डेटा मिला है। अब उस डेटा को यूज करके आप कैंपेन को ऑप्टिमाइज करोगे तो सेकंड वीक से आपका कैंपेन प्रॉफिटेबल हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि अगर आप दो सौ रुपए लगाओगे तो आपको पांच सौ या चार सौ या छह सौ रुपए आराम से मिल जाएंगे। आप कैंपेन ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं इस पर भी वीडियो आने वाली है, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे डेटा कलेक्ट करना है, डेटा एनालिसिस कैसे करना है और अपने कैंपेन में क्या क्या चेंजेस आपको करनी है ताकि आप जो भी पैसे लूज कर रहे हो ना करो और आपका कैंपेन सिर्फ प्रॉफिट में ही चले। तो दोस्तों अब आपको पता चला होगा कि कैंपेन शुरू करने के लिए और उसको प्रॉफिटेबल करने के लिए हमें कितने पैसों की जरूरत है। यहाँ पर मैंने चौदह सौ रुपए लिए और उस कैंपेन में सात सौ रुपए भी निकाल लिए और अगले वीक से मैं उसे प्रॉफिटेबल भी कर दूंगा। तो मुझे कोई भी दस हजार, बीस हजार या पचास हजार की जरूरत भी नहीं पड़ी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट में पूछ लेना। तो बाय बाय, टेक केयर।